वेलो इस्ट्रेंट्स वेल्टम बैक टो माई चैनल आज हम लोग आपकी वक्षिट नंबर 16 करने वाले हैं जो आपकी जर्णली की वक्षिट है क्लास 6 7 8 तुई नों इस्ट्रेंट कीए बच्चो यह सिर्फ हिंदी मिडियम में वक्षिट आए काफी इस्ट्रेंट करते हैं स आप सो कोई भी कॉस्टन पूछता था जो भी इस्ट्रेंट उसका अंसर देता था उसके घर पर गिफ्ट सेंड किया जाता था ठीक है बाकी आप लोग वक्षिट आज की पूरी देखेंगे जो बच्चा सुरू से लेके एंड तक वक्षिट देखेगा उसे पूरे गेम के सेवन्थ एर्थ ठीक है तीनों स्ट्रेंड की वक्षिट है वक्षिट के नमबर बच्चों कितना है आपका 16 जैनरेक 16 अब आपकी डेट कितनी है इसकी 18 दिसंबर की आपकी वक्षिट है यह सब चीछ पहले आप अपनी नोटबुक में फिल कर लोगे ठीक है चलिए हम खुबसूर्ती तक के लिए वर्दान की तरह है तो ठंड का कनेक्शन किससे कहा गया है खुबसूर्ती से भी कहा गया है इस मौसम में आप अपने सहस्ते को बहतर बना सकते हैं और तरचा को भी लेकिन मौसम के अनुसार कुछ सवधानिया रखने भी जरूरी है ताकि ठंड आपके लिए फायदेमन साबित हो बदले हुए इस मौसम में आपको कुछ बातों को अध्यान रखना है जानिये ठंड के मौसम में सहत के लिए क्या क्या करें क्या ना करें बदलती हुए मौसम में सरीर खुद को मौसम के अनुकूल आसानी से नहीं ढाल पाता देखिए ठं बिट में लाने में समय लगता है आप लोग किसको बच्चों को और फिर ओल्ड एज के जो होते हैं ठीक है अगर ऐसा नहीं होता है तो उन्हें क्या होता बच्चों जल्दी वो लोग बिमार हो जाते हैं और यह दिया होगा इसमें क्यूंकि उनकी रोक परति रोक समझा जुखाम, खासी, सर्दी, जुखाम, सा, समंदी, रोक अधिक होते हैं जिनसे बचने के लिए सरीर में गर्मी बनाए रखना जरूरी है इसके लिए प्रती दिन धूप लें सुबह साम सेर पर जाएं इससे सरीर में प्रकृति रूप से गर्मी बनी रहेगी सुबह उठकर अगर आपको पानी पीने की आदत है तो ये बहुत अच्छी बात है लेकिन ठंड के मोसम में गुनगुना या गर्म पानी की आदत बनाए इससे सरीर का तापमान बढ़ेगा और अंतरिक अंग सही तरीके से कारे करेंगे तो आप लोग को क्या करना है ठंडा पानी नहीं प भोजन में गरम मसालों को सामिल करें मसाले आपके सरीर को अंतरिक गरम परदान करते हैं इसके अलावा अधरक वाली चाय, लॉंग, हल्दी का काड़ा, सोदे समय पीएं अगर दूद पीदे हैं तो हल्दी डाल कर पीएं ये आपको सर्दी और बिमारियों से भी बचाता है इस मौसम में ठंडी वा खटी चीजों खाद्य का परियोग ना करें ये आपको विमार कर सकते हैं फ्रीज में रखी चीजों का परियोग ना करें उसे समाने टेंपरेचर पर लिया हैं ठंडी में मौसम हरी सबजियों की भरमार होती है ये हैं इस भरपूर उपयोग करें च उगते हुए सूरज की धूप आपकी छाती पर आनी चाहिए इस तरह से आपको विटामिन D मिलता है सरीर में गर्मी आती है जो बनी रहती है ठीक है सूरज की धूप कहा आनी चाहिए आपकी छाती पर आनी चाहिए और आपको क्या मिलेगा विटामिन डी मिलेगा अब बच्छों मैं यहीं से आपको कूशन पूछ लेता हूं कि विटामिन ए आपको किन चीजों मिलता है विटामिन fire ठीक है इसमें डीकी बात करें यह आपका आज का कुछन है अब मैं यह बताऊंगों कौन बच्चा कैसे जीए सकता ठीक है इस मौसम में सूखे मेवो का भरपूर सेवन करें इससे दिमाग में तरावट होगी इसमाद सकती के सासा सेयत और खुसपूरत बढ़ेगी इस मौसम म आपको क्या करना है कुछन नंबर एक नोट डाउन करना है चलिए इसका अंसर लिखते हैं इसमें दिया गया सर्दी काम मौसम आपको कैसा लगता है अपने अनुभव लिखिए आप लिखोगे बहुत अच्छा लगता है क्यूंकि क्यूंकि सर्दी के मौसम का द्रश्य ही कुछ सुहाना होता है आप आप अब आप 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 वह इसमें बर्फ भी पढ़ती है बर्फ भी पढ़ती है तो आपको वह बर्फ भी अच्छी लगती है चलिए अब नेक्ट पे आते हैं इसमें दिया गया है ठंड के मौसम में आप क्या क्या सब्धानी रखते हैं लिखिए आप ठीक है देखो सबसे पहले आपको क्या रखना है कि शरीर को हम तीन चीज़ लिखेंगे शरीर को गर्म रखने के लिए गर्म कपड़े पहने ठीक है गर्म कपड़े पहने ठंडा पानी पीने से बचे ठंडी चीजे खाना से ठीक है ठंडी कोई भी चीज नहीं खाने है ठंडी चीजे खाने से बचे ठीक है और इसमें आप क्या करे लिख सकते हों गर्म पानी जरूर पीने ठिक है ठीक है आपको यह कहने शीए गर्म पानी जरूर पीना चीए जो गें अब आपको आपको आको कौन कौन सी री टूब पसंद है और क्यों की आप वस कोन कौन सी री तू पसंद घेक के सिर्फ आपको एक बतानी है क्या है घर्मी पसंद सर्दी काफी पच्छते होते जिन्हें घर्मी पसंद कि जाद हतार बच्चों को सर्दी पसंद कि ऐसे का तो आप लिखूगो सर्दी ही ठीक है आप फिर अप लिखोगे क्यूं की आपको पिसन deber소 यह कि सुहाना होता है क्योंकि बच्चों घर्मी वाली हालत नहीं होती है कि ज्यादा धूप हो तीके चिडशड़ा पर नहीं होता है सर्दियों में वह इसमें बर्फ भी पड़ती है बर्फ भी पड़ती है जिसमें खेलने में मज़ा आता है ठीके श्रेंट्स तो यह आपकी वक्षिट होती है कम्प्लीट ठीके तीन को संदे अब देखिए मैंने आप लोगों से कुस्सन पूछ लिया है ठीके जिसने वक्षिट पूरी देखिए उसे पता लगाँगा कि मैंने कुस्सन कहां पूछा है अब देखिए आप गिफ्ट कैसे जीश सकते है उस बारे में मैं आपसे बात करूँगा ठीके मैं आपको यहां पर बता देता हूँ कि दिखिए अगर आपने यह वक्षिट पूरी देखिए ठेक है और आपने इसका अंसर दिया है ठीक्हैं तो अंसर काफी बच्चे देंगे आप देखिए सेलेक्ट कोना होगा जो मेरी चैनल से डेली वक्षिट करता होगा बना जो भी आपकी लास की देली करते हो ए और वीडियो को पूरी देखते हो अध्यों एच फ्रेंड के शर्शियर कर देते हो जैसे आपने वीडियो कंप्लीट कर पर किया टिया ओर आपने विडियोग चैल्लक कोmeter स्क्राइब कर रखा लिंक बच्छों डिस्क्रिप्शन में दिया गया है जिसका नाम है विलोग चन्न का सुजीज सिंह ठीक है अगर आपने सिर्फ चार काम करते हो डेली वक्शिट मेरी चैलंग से करते हो वीडियो का हमेशा पूरी देखते हो दस फ्रेंड के साद शेयर करत तो बच्चो अगर आपने अंसर दिया है तो आपका नाम डेफिनिटली सेलेक्ट हो जाएगा ठीक है और आपके घर पे गिफ्ट सेंड कर दिया जाएगा और देखो बच्चो रिजल्ट ठीक है टेलीग्राम चैनल सभी बच्चे जोइन कर लेंगे आपका ठीक है आपका संड अगर आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया तो जरूर यह काम करिएगा क्यूंकि काफी बच्चो ने पहले गिफ्ट जीता है आपको पता है स्मार्ट फोज मेरे चैनल से मिली है ब्लूतूत मिला है है एडफोन मिला है ठीक है बच्चों मिलते है नेक्स वीडियो में ति जा बच्चों मिला हैं तौतूत मिली है मँल civुषत नेक्स वां तो कि जीता है वह कि एपождते हैं ताлен टिमरे जिता है